हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप लोग अपने घरों पे सेफ होंगे। तो आज जो हम करने जा रहे हैं वो है हमारी सिंप्लीफिकेशन का, अप्रोक्सीमेशन का जो सीरीज़ है उसका पार्ट नंबर सेवन। इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि आपको पता है बैंकिंग एसोसिएट का एग्ज़ाम अगर आप दें या पीओ का एग्ज़ाम दें तो ये आप लोगों का तकरीबन पंद्रह मार्क्स बैंकिंग एसोसिएट में और पाँच मार्क्स आपके प्रीलिम्स में काउंट होते हैं इससे। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है आप लोगों के लिए। अगर हम एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें, बिना इसके एग्ज़ाम क्वालिफाई करना बहुत ही मुश्किल है। जो अप्रोच से बच्चे सॉल्व करते हैं, आपको बता दूँ 95 टू 98 परसेंट बच्चे मैक्सिमम ये क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं एग्ज़ाम में। मैं आपको यहाँ पे ये नहीं सिखा रहा कि क्वेश्चन को सॉल्व, आपको क्वेश्चन दूंगा आप सॉल्व करेंगे उसके बाद आप आंसर देंगे, ऐसा नहीं है। यहाँ पे आपको यहाँ पे मैं जो चीज़ें सिखा रहा हूँ वो कोशिश ये कर रहा हूँ कि जो आज हम दस क्वेश्चंस करेंगे इसमें आपको मैं वो चीज़ें बता सकूँ जिसमें आप लोग गलती करते हैं एग्ज़ाम में या जिसमें गलती होने के चांसेस बढ़ जाते हैं बच्चों से। तो इस चीज़ को लेके हम आज काम कर रहे हैं। क्वेश्चंस करवाना मैं आपको दूंगा, आप लोगों को अगर मैं बोल दूं कि इसे आप सॉल्व करो, आपके पास दस मिनट है, आप लोग सब इसको सॉल्व कर लेंगे। सॉल्व करना हमारा मेन मोटिव नहीं है, हमारा मेन मोटिव है कि जल्द से जल्द बिना गलती करे किस तरह से हम चीज़ों को सॉल्व करें। तो ये चीज़ हमें यहाँ पे सीखनी है। तो इस सब के साथ ही जो आप लोगों का पहला मॉक टेस्ट है, बहुत सारे बच्चे कह रहे थे कि ये टेस्ट हम लोग अभी प्रिपेयर नहीं है, तो आपको बता दूं ये मॉक टेस्ट मैंने आपको पिछले वीडियो में भी कहा था, आपका स्टार्टिंग पॉइंट बताएगा कि आप आज कहाँ पे स्टैंड कर रहे हैं और उसी के साथ हम तैयारी को इम्प्रूव करेंगे। सेम हमारा जेके एस एस बी जब अकाउंट असिस्टेंट के टेस्ट सीरीज हमने शुरू की थी, बच्चों ने कहा था, लेकिन दो टेस्ट देने के बाद आज उन लोगों की परफॉर्मेंस बहुत ही ज़्यादा इम्प्रूव हो चुकी है। तो ये चीज़ आपको एक बार बता दूं कि जो चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ वो सिर्फ आपको फ़ायदा ही देगी एंड में एग्ज़ाम के। तो ये लोग आप लोगों से है कि मॉक टेस्ट ज़रूर देना, जो बैंकिंग एसोसिएट वाले हैं या जो पीओ वाले हैं, दोनों ख़ास तौर पे पीओ का दोनों लोग देंगे एग्ज़ाम में, आपको पता चल जाएगा आप कहाँ स्टार्ट कर स्टैंड कर रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। ये रहा आपके सामने पहला क्वेश्चन। तो ये है आपके सामने पहला क्वेश्चन। इसको आप लोग सॉल्व किस तरह से करेंगे, अप्रोक्सीमेशन को करने का तरीका क्या है। जो लोग पहली बार ये देख रहे हैं, आमतौर पे आप लोगों को पता होगा जो लोग एग्ज़ाम देते आ रहे हैं किस तरह से इन्हें अप्रोच करना होता है। तो जो लोग ये पहली बार देख रहे हैं उन्हें मैं बता दूं एक चीज़, अप्रोक्सीमेशन को सॉल्व करने का तरीका बहुत ही सिंपल है। सिंप्लीफिकेशन में हमने एक चीज़ देखी थी, सिंप्लीफिकेशन में हमने ये चीज़ देखी थी कि आपको एग्जैक्ट आंसर मिलेगा, लेकिन ये चीज़ आपके अप्रोक्सीमेशन में नहीं होती। यहाँ पे आपको उसके पास कहीं आंसर मिलेगा। तो ये चीज़ हमें एक सीखनी है कि हम किस तरह से चीज़ों को करेंगे तो हमें आंसर मिल सकता है। तो चलिए बात करते हैं यहाँ पे।
अप्रोक्सीमेशन की। तो हम किस अप्रोच से इसे सॉल्व करेंगे मैं आपको बता दूं, 18.95 हमें देखना है नियरेस्ट वैल्यू किसके होती है, वो है आपका 19। 27.275.98 किसके बराबर हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा 276 के बराबर। 68.95 की अगर मैं बात करूं तो 95 किसके करीब है, तो ये आपका, आपको पता है कि राउंड ऑफ होके क्या हो जाएगा 69, और 94.96 किसके बराबर हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका 95 के बराबर। और 18.01 को हम लिख सकते हैं इस तरह से। जब आप इसको इस तरह से कन्वर्ट कर देंगे, अब यहाँ पे किस तरह से चीज़ें होंगी, तो आपको किस अप्रोच से इन्हें सॉल्व करना है वो आपको अब सीखना होगा। अभी तक हमने सिंप्लीफिकेशन में एक चीज़ जो सीखी थी वो ये सीखी थी कि हमें एग्जैक्ट आंसर मिल जाएगा। तो कई बार क्या होता है कि अब जैसे यहाँ पे अगर आपको दिया होता है सिंप्लीफिकेशन में, आपको पता है कैंसिल आउट हो जाएगा, तो आप इसे डायरेक्ट कैंसिल आउट कर सकते थे, जिस तरह से मैंने आपको सिखाया था। 6 को देखा और 27 देखा, 4 से कैंसिल आउट हो जाएगा, आप आंसर लिख देंगे। वही अप्रोच आपको कोशिश करनी है, अब यहाँ पे लेके आए और नियरेस्ट वैल्यू आप निकाल दें। किस तरह से, अब जैसे सेम 6 है और यहाँ पे 27 है, 4 से मैं इसे काटने की कोशिश करता हूँ तो ये आप देख रहे हैं कि ये नाइन फोर थर्टी सिक्स, थ्री कैरी और ये कैंसिल आउट हो रहा है, तो ये आपको यहाँ पे दिख गया। अब वापस अगर मैं बात करूँ, यहाँ पे नाइनटीन फाइव ज़ा होता है हमारा 45, तो अब यहाँ पे किस तरह से सॉल्व करेंगे आगे, अब यहाँ पे कुछ बचा है नहीं, एटीन इंटू फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, तो ये आ गया आपका 360 आंसर। क्वेश्चन इजी है, क्वेश्चन आपको बताना हूँ सब लोग कर लेते हैं एग्जाम में सिंप्लीफिकेशन अप्रोक्सीमेशन के, लेकिन जितने कम स्टेप्स आप यूज़ करेंगे, जितना कम आप पेन यूज़ करेंगे, उतना ही ज़्यादा फ़ायदा आपको होगा एग्ज़ाम में। तो चलिए बात करते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कुछ इस तरह से है आपके सामने। अब इसे हम सॉल्व किस तरह से करेंगे, सेम अप्रोच हमने अब जो की है, one three one one one, one three one zero point nine nine किसके बराबर हो जाएगा आपका ये। अप्रोक्सीमेशन में क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए ज़्यादा आपको टाइम नहीं लगना चाहिए। अब यहाँ पे वापस से सेम चीज़ की अगर मैं बात करूँ कि यहाँ पे आप कैलकुलेशन आप किस तरह से करेंगे, जैसे कि आपको पता है यहाँ डिनोमिनेटर में आपको ये गिवन है और न्यूमरेटर में आपको ये गिवन है। अब अप्रोच किस तरह से आप इसे करेंगे, तो अगर मैं यहाँ पे बत-, किससे ये कैंसिल आउट हो सकता है, अगर हम सिंपल इसको कोशिश करें सॉल्व करने की, तो आप बताएं आप किससे सॉल्व करें तो ये आपका सॉल्व हो जाएगा। मैंने आपको एक चीज़ बताई थी कि हमें एग्जैक्ट आंसर हम नहीं चाहिए, हमें एक नियरेस्ट आंसर चाहिए, तो आप डायरेक्ट इसे सॉल्व करने की कोशिश करें। 5 से जाएगा, अगर ये फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फाइव टू ज़ा टेन, इलेवन, और ये आपका आएगा यहाँ पे सिक्सटी वन सिक्स वन। अब किससे जाएगा अगर हम बात करें, यहाँ पे क्या है आप लोगों का इस तरह से है, एग्जैक्ट जाता है ये सेवन से, तो ये आ गया आपका फिफ्टी सेवन आपका डायरेक्ट कैंसिल आउट होके। ज़्यादा आपको हर बार ज़रूरी नहीं है आप ट्रिक्स के साथ ही जाएं, आपको कई बार सिंपल इसको डिवाइड करके देख लेना है। अगर सपोज ये कैंसिल आउट नहीं होता, अगर आपका वन थ्री वन टू की जगह one three one, one three ही गिवन होता तो भी आप इसको फिफ्टी सेवन लेके ही कर सकते थे। आप ऑप्शंस में देख सकते हैं काफ़ी दूर दूर है, तो आपका आ जाएगा फिफ्टी सेवन माइनस सिक्सटीन हम कर देंगे यहाँ से डायरेक्ट, तो आपको आंसर मिल जाएगा आप लोगों का फोर्टी वन। I hope आप लोगों ने आंसर निकाल दिए होंगे, बहुत सारे लोगों ने आंसर निकाल चुके हैं इस समय तक। तो चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। अब ये क्वेश्चन है आपके सामने, सेम चीज़ पिछली क्लास में भी हमने डिस्कस की थी, सेम चीज़ यहाँ पे भी हम डिस्कस करेंगे। मैंने आपको एक चीज़ बताया था कि क्यूब निकालना हमें आना चाहिए, क्यूब निकालना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। क्यों? अब अगर बात करें यहाँ पे वन से टेन इलेवन ट्वेल्व तक मैंने आपको कहा था आपको टिप्स पे होने चाहिए। ये किसका क्यूब है अगर अब मैं आपसे बात करूँ, यह किसके नियरेस्ट है, अगर आपको ये चीज़ याद है तो ही आप अप्रॉक्सीमेशन में ये क्वेश्चन सॉल्व कर सकेंगे, वरना ये सॉल्व करना आपके लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा एग्जाम में। तो किसके नियरेस्ट है ये, तो आपसे अगर मैं पूछूं तो आप लोगों को पता है कि टेन का होता है थाउजेंड, तो ये तकरीबन आपका आ गया टेन, डायरेक्ट आपको लिखना है। अब वन ट्वेंटी फोर पॉइंट ये है, इसे हम क्यूब रूट में वन ट्वेंटी फाइव भी लिख सकते हैं। अप्रॉक्सीमेट वैल्यू हमें चाहिए तो ये हो गया आपका फाइव के बराबर में। अब यहाँ पे ये जो है ये किसके बराबर में होगा, एग्जैक्ट किस तरह से निकालते हैं वो मैंने आपको सिखाया था। ये किस तरह से करेंगे, तो ये करेंगे हम, आपको पता है ये एट थाउजेंड के करीब हो जाएगा। आपको मैंने एक चीज़ सिखाई थी कि किस तरह से निकालते हैं, डिनोमिनेटर में तीन के पेयर बनाने हैं हमें, तो ये ज़ीरो और ये टू, यानी कि सिंपल आप इसको निकाल सकते हैं ट्वेंटी का, twenty plus ten thirty minus five, ये आपका आ गया ट्वेंटी फाइव। अगर मैं बात करूँ, सॉरी ये गलती हुई है, यहाँ पे माइनस का साइन है यहाँ पे हमारे साथ, ये छोटी छोटी चीज़ों का ध्यान रखना है। तो minus twenty five plus ten ये आपको आंसर दे देगा माइनस फिफ्टीन। I hope आप लोगों को क्लियर हुआ होगा मैं क्या सिखाना चाहता हूँ। अप्रॉक्सीमेशन के क्वेश्चन बहुत बार आपको लगेंगे कि ये हम नहीं कर सकते या ये हमें कंफ्यूज कर रहे हैं, लेकिन सेम अप्रोच आपको सिंप्लीफिकेशन की तरह ही करनी होती है और नियरेस्ट आंसर निकालना होता है। किस तरह से क्वेश्चन कई बार टफ हो जाते हैं मैं आपको वो भी बताऊंगा। चलिए बात करते हैं पहले सेकंड क्वेश्चन की। अब आप देख सकते हैं अपने सामने जो क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में भी क्या है, कल मैंने आपको एक चीज़ बताई थी कि वन से लेके थर्टी वन तक स्क्वायर आपको याद होने चाहिए। आपको कोई भी पूछे तो आप उसका आंसर दे सकें। जैसे मैं भी आपसे पूछूं कि ट्वेंटी सेवन का स्क्वायर क्या होता है तो आप लिख के बताएं।
तो ये सारी चीज़ें आपको टिप्स पे होनी चाहिए। अब यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे अगर आपको पहले देखें, आप इसको पहले कन्वर्ट करेंगे 15 का स्क्वायर माइनस ट्वेल्व का स्क्वायर माइनस थर्टीन का स्क्वायर, इस तरह से आप इसको लिख देंगे। उसके बाद जब आप इसको सॉल्व करने जाएंगे तो आपको अगर चीज़ें नहीं पता होगी तो आपको फिफ्टीन इंटू फिफ्टीन करना पड़ेगा, फिर ट्वेल्व इंटू ट्वेल्व करना पड़ेगा, तो ये आपका बहुत ही ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग हो जाएगा एग्जाम में। तो हमें पता है फिफ्टीन का स्क्वायर क्या होता है, two twenty five minus one forty four minus one sixty nine. तो ये सारी चीज़ें अगर आपको टिप्स पे हैं तो आप कर सकेंगे। नौ चार तेरह, छः चार दस ग्यारह, और ये आ गया आपका सिंपल। इस तरीके से आप इसको अप्रोच करें, ये आ जाएगा आपका माइनस एटी एट आंसर, बिना ज़्यादा टाइम वेस्ट किए। वरना आपको मैंने बताया कि आंसर आप इसका तब भी निकाल देंगे फिफ्टीन इंटू फिफ्टीन करके या ट्वेल्व इंटू ट्वेल्व करके, थर्टीन इंटू थर्टीन करके, लेकिन आप क्या करेंगे, आप एग्जाम में कम से कम भी फोर्टी टू फिफ्टी सेकेंड ज़्यादा ले लेंगे और आप इतना अफोर्ड ही नहीं कर सकते जब आपका एग्ज़ाम की सेक्शन ही सिर्फ बीस मिनट की हो। तो ये चीज़ें आपको सीखनी पड़ेंगी। तो बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो ये है अब क्वेश्चन आपको गिवन, इसको सॉल्व किस तरह से करेंगे हम लोग। तो सिंपल है, आपको मैंने एक और चीज़ कल सिखाई थी, जो चीज़ें मैंने आपको कल सिखाई थी वो सारा आज का लेक्चर उससे इंटरलिंक्ड है। I hope आप लोगों ने वो चीज़ें प्रैक्टिस की होंगी, अगर नहीं की होंगी तो आपको वो लेक्चर देखने का कल कोई फ़ायदा नहीं हुआ। अब बात करते हैं क्या इसे हम लिख सकते हैं किस तरह से, twenty one into thirty one plus thirty four into twenty. अब हमें सॉल्व करना है इसे, सिंपल है, मल्टीप्लिकेशन है, सब लोग कर लेंगे मल्टीप्लाई करके ऐड, लेकिन मल्टीप्लाई करने की स्पीड किसकी कितनी है वो मैटर करेगी यहाँ पे। अब twenty one into thirty one करना हो तो किस तरह से कर सकते हैं, मैंने आपको कल एक चीज़ दिखाई थी, वापस नहीं सिखाऊंगा, आप लोग जाके पुराने लेक्चर देख सकते हैं। ये आ गया आपका सिक्स फिफ्टी वन, सिंपल सॉल्व करके। अब यहाँ पे इसको इस तरह से मल्टीप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है, आपको पता है थर्टी फोर टू ज़ा सिक्सटी एट, वन थ्री वन थ्री, और ये आ गया आपका आंसर। इस स्पीड से अगर आप एग्जाम में क्वेश्चन कर रहे हैं तो आप मान के चलें आपकी सिलेक्शन कंफर्म है। अगर आप नहीं कर रहे हैं तो आपके पास बहुत टाइम है, आप ये चीज़ें सीख सकते हैं। एग्ज़ाम आने तक आप लोग इसमें एक होल्ड बना लेंगे तो आप लोग खुद देख सकते हैं जो आपका टाइम क्वांट सेक्शन में बच्चों का नहीं बच पा रहा वो आप लोगों का एंड में बहुत ज़्यादा मिलेगा। बात करते हैं अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की। इसमें आपको कहा गया है, अब इस क्वेश्चन को किस तरह से सॉल्व करेंगे, सिंपल है, अप्रोच आपके सामने है, मैंने आपको बता दिया है। टू सिक्स सेवन टू को किस तरह से हम लिख सकते हैं, आपको इसमें नियरेस्ट आंसर चाहिए, एग्जैक्ट आंसर नहीं। अपॉन में क्या आ जाएगा, अपॉन में आ जाएगा आपका ninety nine into thirty five is equal to x plus twenty six point nine eight.
कुछ इस तरह से आपको दिया हुआ है। अब इसे सॉल्व करने का अप्रोच क्या होनी चाहिए, आपको एक चीज़ मैंने बताई थी स्टार्टिंग में भी। अब ये twenty six point seven nine eight को हम क्या लिख सकते हैं, डायरेक्ट ट्वेंटी सेवन। तो क्या अब हमें देखना है, यहाँ पे हमें कोशिश करनी है कि क्या ये कैंसिल आउट हो सकता है। अगर नहीं भी हो सकता तो हमें नियरेस्ट वैल्यू इसके पास की निकाल देनी है। पहली अप्रोच हमारी होनी चाहिए कि क्या ये कैंसिल आउट होता है, तो इसे आप सिंपल डिवाइड करके देख लें। अब आपको ये डायरेक्ट डिवाइड करने हैं, ये नहीं है पहले तीन से कैंसिल करेंगे, सात तीन दस छः सोलह दो अठारह कि तीन से कटेगा फिर एक बार और कटेगा, तो ये चीज़ आपको छोड़नी पड़ेगी। किस तरह से, अब आपको पता है नाइन थ्री से ट्वेंटी सेवन होता है, ये ट्वेंटी सिक्स है तो आपको डायरेक्ट इसको टू से करना है। नाइन टू ज़ा एटीन, नाइन टू ज़ा एटीन और वन नाइन, नौ, पच्चीस में से आपका गए अगर नौ तो ये आया ये। अब ये पता है आपको सिक्सटी सेवन के पास होता है और सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको आ जाएगा, तो ये आपका डायरेक्ट कैंसिल आउट हो जाएगा, आपको करने की ज़रूरत नहीं है। ये आ गया आपका twenty seven into thirty five. अब किस तरह से अप्रोच करेंगे, वापस से मैंने आपको चीज़ें सिखाई हैं, कल भी मल्टीप्लाई करना है तो स्पीड से होना चाहिए। Seven five thirty five, five two ten, seven three twenty one, तीन एक चार, दो एक तीन, three two six three, nine forty five. Nine forty five में से क्या करना है, ये वहाँ जाएगा तो माइनस हो जाएगा आपका, तो ये आ गया आपका नौ सौ अठारह आंसर। ये आपको मैंने बताया कि करने का तरीका और करने की स्पीड। अभी मैं आपको समझा रहा हूँ, अगर मेरी स्पीड समझाते हुए थोड़ी सी ज़्यादा हो जाए तो वो आप लोग वापस से वीडियो रिवाइंड करके देख लें, लेकिन यही एक परफेक्ट अप्रोच है। बीच में बहुत सारी अप्रोच ऐसी निकलेंगी कि आप इसको कैंसिल आउट कर सकते हैं, नहीं। अगर कभी आपको क्वेश्चन दिया गया हो तो इस तरह से आपको इसे करना है, तेज़ी से तेज़ी कोशिश करना है कि आप वैल्यू निकाल के मल्टीप्लाई करके वैल्यू लें, सब्ट्रैक्ट करें, आंसर निकालें और आंसर मार्क कर दें। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है एग्जाम में भी। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। अब ये है आपके सामने क्वेश्चन गिवन, किस तरह से करेंगे सिंपल अप्रोच। इसके लिए आपको पंद्रह सेकंड से ज़्यादा नहीं लगने चाहिए, एक ट्राई आप करके देख लें। पंद्रह सेकंड मैक्सिमम इन टाइप के क्वेश्चन पे लगने चाहिए, इससे ज़्यादा आपको इस पे टाइम नहीं देना है। अगर आप इससे ज़्यादा टाइम दे रहे हैं तो आपको काम करने की ज़रूरत है अपनी अप्रोच पे। अब बात करते हैं किस तरह से, मैं आपको बताऊंगा कि एग्जाम में किस तरह से करते हैं। ट्वेंटी फोर का square six seventy six minus six, ये आ गया आपका डायरेक्ट सिक्स सेवेंटी, टेन होगा तो ये आ गया आपका सिक्सटी सेवन। इस तरीके से क्वेश्चन सॉल्व होते हैं एग्जाम में। सॉरी एक सेकेंड, फाइव सेवेंटी सिक्स होगा, ये ट्वेंटी फोर होगा, तो इसको आप इस तरह से कर सकते हैं। फिफ्टी सेवन आपका आंसर। गलत करने के बावजूद भी आप देख सकते हैं कि आंसर आपका कितनी जल्दी निकल सकता है एग्जाम में। तो ये चीज़ें आपको छोटी-छोटी सीखनी है। जितना कम आप पेन को यूज़ करेंगे सिंप्लीफिकेशन और अप्रॉक्सीमेशन में, उतना ही जल्दी आपका आंसर आएगा।
और उतना ही जल्दी आपका आंसर होगा। अगर आपकी प्रैक्टिस उतनी नहीं है, आपके सामने क्वेश्चन आएगा, आपको पहले पाँच से दस सेकंड लगेंगे क्वेश्चन को देखने के लिए कि है क्या, पूछा क्या गया है। अगर आपने चीज़ें पढ़ी हैं, आप सीधा हाथ चलाएंगे। अब मैं आपको थोड़ा बता देता हूँ, twenty three point nine seven है, ये आपका हो जाएगा ट्वेंटी से फोर का स्क्वायर माइनस फाइव पॉइंट नाइन है तो ये हो गया सिक्स एक्स इंटू टेन। करा किस तरह से, मैंने डायरेक्ट लिखा five seventy six minus six, ये आ गया आपका फाइव सेवेंटी, और ये टेन था तो ये एक जीरो कैंसिल आउट, और ये आ गया आपका फिफ्टी सेवन। अब जो क्वेश्चन हम करेंगे उसको मैं आपको सिखाऊंगा कि एग्जाम में अगर आ जाए तो आप किस तरह से उन्हें डील कर सकते हैं। तो चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब आपके सामने ये क्वेश्चन है। अब मैं आपको ये बोल दूं, बोलने के लिए मेरे लिए बहुत आसान है कि मैं आपको बोल दूं यार एक से तीस के क्यूब याद कर लो, एक से पचास तक के स्क्वायर याद कर लो। मेरे लिए बोलना आसान है, लेकिन आप लोगों को याद करने में ही बहुत प्रॉब्लम होगी। वो मैं आपको वो चीज़ बोलूँगा ही नहीं कभी जो मैंने खुद नहीं की हो। मैंने आपको जितनी चीज़ें इंसान याद रख सकता है या जितनी रिटेन रख सकता है उतनी ही बोली है कि आपको एक से लेके बारह तक के क्यूब याद रखने हैं और एक से लेके तीस तक के स्क्वायर्स। मैंने आपको सिर्फ इतनी ही चीज़ बोली है करने के लिए, ज़्यादा मैंने आपको नहीं बोला। क्यों नहीं बोला आपको, मैंने इसलिए नहीं बोलता क्योंकि मैंने भी आपकी स्टेज से ही निकला हूँ, मुझे भी बहुत सारी मुश्किल आती थी चीज़ों में, लेकिन वो चीज़ें मैंने खुद सॉल्व कर करके सीखी हैं। और मैं नहीं चाहता कि अगर मुझे इतना टाइम लगा है चीज़ें सीखने के लिए तो आपको लोगों को भी उतना ही टाइम लगे, तो मैं आपको शॉर्ट में वो डिलीवर करने की कोशिश करता हूँ। अब इस क्वेश्चन में इतना खास कुछ पूछा गया नहीं है, लेकिन एक चीज़ है, अगर आप देखे जाए फोर्टीन पॉइंट नाइन सिक्स का क्यूब पूछा गया है। इसे अगर मैं सिंपल टर्म में लिखूँ तो वो आपका हो जाता है फिफ्टीन। फिफ्टीन का क्यूब पूछा है, मैंने आपको फिफ्टीन का स्क्वायर तक याद रखने के लिए कहा था, लेकिन फिफ्टीन का क्यूब नहीं। अब निकालेंगे किस तरह से, ज़्यादा टाइम आपको लगेगा नहीं। अगर आपकी कैलकुलेशन स्पीड ज़्यादा है तो आप सीधा इसको कर सकते हैं two twenty five into fifteen. अगर किसी के पास शॉर्ट ट्रिक हो या जो भी हो, अपने अपने अप्रोच है। अगर मैं आपको बता रहा हूँ, मेरे सामने क्वेश्चन आएगा, मैं इसे इसी तरह से सॉल्व करूँगा। Five five twenty five, five two ten eleven twelve, five two ten eleven, five two two five seven three three. Simple, कितना ज़्यादा टाइम लगा आपके सामने है। इसके बाद क्या कहा गया है, ये कहा गया है तो ये जब यहाँ जाएगा तो ये आपका हो जाएगा थ्री थ्री वन ज़ीरो, और ये इस साइड चला जाएगा और ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर पॉजिटिव में। यहाँ से आप निकाल देंगे इसे तो ये आपका आ जाएगा, इसे वन करेंगे हम क्योंकि पॉइंट नाइन है, तो ये आपका आ जाएगा सिक्सटी फोर। ऑप्शन में आप देखेंगे आंसर सिक्स, ऑप्शन दिखेगा आपको सिक्सटी फोर, आप करेंगे आंसर मार्क, और जब एग्जाम का रिजल्ट आएगा तो उसमें आपको मिल जाएगा ज़ीरो पॉइंट टू फाइव माइनस में। क्यों? क्योंकि आपने एक चीज़ देखी होगी कि आपको पूछा क्या गया है, आपको पूछा गया है एक्स की वैल्यू निकालनी है, लेकिन यहाँ पे क्या गिवन है आपके पास एक्स स्क्वायर, तो ये आपका जब स्क्वायर यहाँ जाएगा तो ये अंडर रूट में हो जाएगा और आपको आंसर मिलेगा एट। आई होप आपको अब चीज़ें क्लियर होंगी। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, वो मैं आपको सिर्फ दिखाऊंगा कि अगर एग्ज़ाम में मुझे ये क्वेश्चन दिखे तो मैं किस अप्रोच से इसे सॉल्व करूँगा, तो आप भी अब से क्वेश्चंस को उसी अप्रोच से सॉल्व करने की कोशिश करें।
अब ये आपके सामने क्वेश्चन है, अगर एग्जाम में पूछा जाए तो इसे सॉल्व किस तरह से करेंगे। Fifteen into seven is equal to x into five, three से गया और ये आ गया आपका ट्वेंटी वन, आंसर ख़त्म। कोई ज़्यादा पेन यूज़ नहीं, कोई कुछ नहीं, बस हार्डली इसको चार से पाँच सेकंड लगेंगे। ये आपको इस तरह से अप्रोच करना आप सीखना होगा, क्योंकि अब आपके सामने बहुत ही बड़ा अपॉर्चुनिटी है। इतनी वैकेंसीज आमतौर पे आती नहीं है जितनी इस बार आई हैं। लेकिन एक और चीज़ बता दूं आपको कि हमारे लिए मोटिव ये नहीं है कि हम आपको बोलेंगे आओ सब्सक्राइब करो या आप हमें ही सिर्फ पढ़ो। आपको जहाँ से जो भी चीज़ अच्छी मिलती है वहाँ से पढ़ें, आप लोग सीखें, कोशिश करें। बहुत सारे लोगों को हमारे ही सब्सक्राइबर काउंट से प्रॉब्लम हो रही थी, तो नेगेटिविटी उस वजह से फैल रही थी। हमने अपना हमारा सब्सक्राइबर काउंट ही हटा दिया है, अब किसी को वो शो ही नहीं करता। तो ये चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ कि सब्सक्राइबर्स, लाइक, व्यू, ये कमेंट, ये सब यहीं पे रह जाएंगे। आप लोगों को बता दूं कि जो एक चीज़ आपको जॉब में मिलेगी वो आपको इन सब चीज़ों में नहीं मिलती। आपकी एक पूरी लाइफ का जो आगे का साइकिल है वो इस पर डिपेंड करेगा, क्योंकि आपको पता है हर महीने के एंड में आपको एक सैलरी मिलेगी जिसको आप यूटिलाइज़ कर सकते हो और उसी तरीके से अपनी लाइफ को प्री प्लान कर सकते हो। तो ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। तो आज हम ये चीज़ें कर रहे हैं, आपको मैं पूरा लाइफ के लिए भी गाइड करूँगा, क्योंकि मैंने आपके सामने तैयारी भी की, आपके सामने ही अब ये यूट्यूब वाला जो चल रहा है ये भी चला रहा हूँ, जॉब भी कर रहा हूँ। तो अगर मैं आपको पूछूँ या आप मुझसे कोई पूछे कि आपके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या है, तो मेरे लिए सबसे इंपॉर्टेंट है कि मैं एक अच्छी सी जॉब लूँ और अपनी लाइफ आगे की अपने तरीके से जीऊँ। तो यही चीज़ है। तो और इसी के लिए हमने कहा था कि ये जो हमारे अभी तीन एग्ज़ाम है, स्पेशल रिक्रूटमेंट के, JKBank का और अकाउंट असिस्टेंट का, इसके बाद हम नया बैच कोई नहीं चलाएंगे और उसके बाद हम थोड़ी सी ब्रेक पे जाएंगे। तो ये तीन आपके कवर हो जाएंगे। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसमें आपके लिए होगा, एक तो आप लोग अपनी तैयारी या प्रिपरेशन किस तरीके से करते हैं वो, और दूसरा है आप अपनी तैयारी को मॉक टेस्ट के थ्रू किस तरह से एनालाइज करते हैं। ये ये दो चीज़ें मैं आपको हमेशा बोलूँगा। कल को अगर हम लोग यहाँ पे नहीं भी हुए तो भी आप लोगों का यही रहना चाहिए मोटिव कि आप लोग ये चीज़ें सीख लें और इन फ्यूचर अगर आप तैयारी करें तो इस चीज़ों का ध्यान रखें। तो चलिए बात करते हैं अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की। अब ये है आपके सामने अगला क्वेश्चन, इसे किस तरह से सॉल्व करेंगे। मैं आपको परसेंटेज चैप्टर करवा चुका हूँ। करवाने का मकसद यही था कि ताकि आपको पता चले, एक से दो पार्ट उसके और आएंगे, आप लोग प्लेलिस्ट में जाके वो देख सकते हैं, उसमें आपके सारे कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे परसेंटेज के क्वेश्चंस के रिलेटेड। तो अब इसे करने की अप्रोच क्या है, सिंपल सा क्वेश्चन है। 79.9 को आप लिख सकते हैं 80%। 80% को मैंने आपको एक चीज़ सिखाई थी, आप क्या लिख सकते हैं, फोर बाय फाइव डायरेक्ट। अगर मैं फ्रैक्शन की बात करूँ, four by five of seven hundred fifteen plus fifteen percent हो जाएगा ये आपका। फिफ्टीन परसेंट को हम इसी तरह से लिख देंगे इंटू सेवन फोर्टी। इतना क्लियर है। अब क्या करेंगे, अगली अप्रोच कैंसिल आउट करेंगे, थ्री से जाएगा ये टू से जाएगा और ये आपका गया थर्टी सेवन से, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन और ये आ गया आपका एक सौ ग्यारह। सेम अप्रोच उस साइड पे भी करेंगे, फाइव वन ज़ा फाइव, टू रिमाइंडर फोर ज़ा ट्वेंटी थ्री, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन सेवनटीन, फोर वन ज़ा four, five seventy two plus one one one. Solve करेंगे, ऐड करेंगे, इसका आ जाएगा आपका सिक्स एट्टी थ्री आंसर। करने को देखो, मैं आपको करने के साथ तरीके एक आपको सिंपल बता सकता हूँ जिससे मेरी वीडियो की लेंथ भी बढ़ जाएगी। आप लोग बोलेंगे वाह क्या सही तरीके से सिखाया। जब मैं आपको अगर सिखाऊं कि इसको हम लिखेंगे eighty percent upon hundred into seven fifteen plus one fifteen percent upon seven forty, फिर इसके बाद इसको कैंसिल करेंगे फोर फाइव, ये ऐसे करने के साथ मैं आपको करवा सकता हूँ। आप लोगों को लगेगा यार बहुत आसान तरीका है, बहुत सही है। मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि अप्रॉक्सीमेशन और सिंप्लीफिकेशन के 95% बच्चे जो एग्ज़ाम देने जाते हैं वो हर एक क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। हमें हर एक क्वेश्चन सॉल्व नहीं करना है, हमें हर एक क्वेश्चन को स्पीड के साथ सॉल्व करना है। ये चीज़ मैं आपको सिखा रहा हूँ यहाँ पे, और यही अप्रोच है और यही गलती है जो हर एक बच्चा अपने साथ चलाते आ रहा है हमेशा से, और चीज़ें सीखने की कोशिश नहीं कर पा रहा, जिसकी वजह से उनकी कहीं ना कहीं हर बार किसी वजह से सिलेक्शन नहीं हो पाती। तो I hope आपको आज का सेशन पसंद आया होगा। नेक्स्ट सेशन में हम आप लोगों के लिए एक टेस्ट अरेंज करने की कोशिश करेंगे हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे। आप टेलीग्राम ग्रुप पे भी ज्वाइन कर लें। चैनल को सब्सक्राइब तब करें अगर आपको हमारे साथ पढ़ना है, आपको नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। बहुत सारे बच्चों का मैसेजेस आते हैं कि लाइव क्लासेस हमारी मिस हो जाती है या उन्हें प्रीमियर वीडियोस का पता नहीं चल पाता, तो इसके लिए अगर आपको सब्सक्राइब करना है आप कर लें। अगर आपको चीज़ों की नोटिफिकेशन कहीं और से मिल जाती है तो आपको सब्सक्राइब करने की भी ज़रूरत नहीं है इस चैनल को। आप लोग अपना पढ़ते रहें, सिलेक्शन लें और अपनी लाइफ में आगे बढ़ते जाएं। हमेशा से मेरा यही मोटिव है और यही ही मेरा कहना है। तो आज के लेक्चर में सिर्फ इतना ही। मिलते हैं आप लोगों से कल नए लेक्चर के साथ, नए टॉपिक के साथ। हम कल या परसों जो करेंगे वो करेंगे हम अपना इनइक्वालिटी। तो चलिए आज के लिए सिर्फ इतना ही। I hope आपको चीज़ें सीखने को मिली होंगी थोड़ी बहुत और आपको पता चला होगा कि सही अप्रोच क्या रखते हैं एग्ज़ाम में। तो चलिए आज के लिए सिर्फ इतना ही। मिलते हैं आप लोगों से कल। Okay guys.